दोस्तों, एक जगह पे गणित का पेपर हुआ है आपके एक ज़िले में, हर जगह पेपर शुरू हो चुके हैं। किसी का पेपर नौ तारीख से शुरू है, किसी का पाँच से, किसी का चार से, किसी का तीन से, इस तरह से पेपर शुरू हो चुके हैं। हर ज़िले का पेपर हमारे पास आ रहा है और इन पेपर को अगर आप पढ़ते हैं तो आपके ज़िले में भी ऐसा ही पेपर आएगा, बिल्कुल ध्यान रखना है आपको। और जितनी जल्दी तैयार करें उतना ही बेहतरीन रिजल्ट आपका आने वाला है। यहाँ पे जो पहला प्रश्न है दिया गया है एक बटे तीन की घात तीन बटे की पूरी पावर जो है सात दे रखी है, यानी कि ये क्वेश्चन कैसा लिखा गया है आपको बताया गया है। यहाँ पर इसको हल करना है, सरल करना है। यहाँ पे क्या बोल रहा है, इसको सरल कीजिए। यहाँ पे क्वेश्चन में दिया गया है एक बटे तीन की पावर तीन है और इस पूरे की पावर यानी कि पूरे की घात जो है वो सात दे रखी है। इसको सॉल्व करना है। बहुत ही सिंपल सा तरीका होता है इसको सॉल्व करने का, देख लीजिए कैसे करते हैं, समझ के आपको करना है, ठीक है। मैं कुछ क्वेश्चंस आपको जो है छोटे क्वेश्चंस करवा देता हूँ, आपको समझ में आ जाएगा। कभी भी जब एक बटे में कोई पावर होती है तो जो इस नीचे वाली पावर को जब ऊपर ले जाते हैं, नीचे वाली संख्या को जब ऊपर ले जाते हैं, जब ऊपर में एक हो तो इसकी पावर क्या हो जाती है, नकारात्मक हो जाती है। यानी कि मैं लिख सकता हूँ इसको तीन की घात माइनस, ठीक है, तीन, ये हो गया नीचे वाली की संख्या जो है तीन की घात तीन थी। अभी मैं एक बटे नहीं लिख करके अगर मैं तीन की पावर माइनस तीन लिखता हूँ तो एक ही बात होती है, ठीक है। और इसकी पूरे की घात जो है सात दे रखी है, ये सात दे रखी है, यानी कि हम कह सकते हैं कि भैया ये तीन की घात माइनस तीन तो है और इसकी घात जो है, और जब घात के ऊपर घात हो तो एक गुणा हो जाता है, तो यहाँ पे जो है गुणा में सात हो गया। यानी कि अब जो आंसर आने वाला है वो तीन की पावर कितनी आ जाएगी, माइनस के सात या इक्कीस। तो यहाँ पर जो है ये इसका आंसर होना था, इसी को हम सरल करने वाले थे, बस इतना सा आपको सरल करना था। बहुत सिंपल सा, आप देख चुके हो इसको। अगला जो क्वेश्चन है, बहुपद जो है फाइव एक्स क्यूब है, यहाँ पे तीन है घात, थोड़ा सा पेपर जो है साफ नहीं आया। बच्चों से जब भी अनुरोध करूंगा मैं, आप अपने ज़िले का जब भी पेपर भेजें तो आप हमें भेज सकते हैं। मैं अपना व्हाट्सएप नंबर आपको बता देता हूँ, eight four six nine zero double two five six eight, ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है, ठीक है। इस नंबर पे आप हमें अपना पेपर भेज सकते हैं, आपके ज़िले का पेपर भेज सकते हैं उसके सॉल्यूशन के लिए, ठीक है। अपना पेपर सेंड करने के लिए eight four six nine zero double two five six eight ये व्हाट्सएप नंबर है। इस पे जो है आप अपने ज़िले का पेपर साफ-साफ जो है हर पेज का फ़ोटो खींच के पीडीएफ बना के, सबसे अच्छा रहेगा कि आप पीडीएफ बनाएं, फ़ोटो खींचने की बजाय जो है आप पीडीएफ बना लें। फ़ोटो खींचने के बाद पीडीएफ ऐप आता है, प्ले स्टोर पे उपलब्ध है, उसको आप जो है कोई भी, बहुत सारे हैं, असंख्य हैं, मतलब इतने ऐप्स हैं, उसमें से कोई भी आप कैम स्कैनर इस टाइप का ऐप आता है उसको डाउनलोड करिए और वहाँ से जितने भी आपने फ़ोटो खींचे हैं अपने पेपर के उसको एक बार सेलेक्ट करके पीडीएफ बना लीजिए। पीडीएफ बनाना नहीं आता है तो यूट्यूब पे बहुत सारी वीडियो मिल जाएंगी आपको कि पीडीएफ कैसे बनाएं, तो आपको उसका भी आपको वीडियो देख लेना है, ठीक है। तो आप अपना पेपर भेज सकते हैं, उसका पेपर भेजते ही आपको जो है सॉल्यूशन दे दिया जाएगा जो आप सॉल्यूशन चाहते हैं, ठीक है।
अब पहला क्वेश्चन आपने समझ लिया कि भैया एक बटे तीन की पावर तीन थी और उसकी पूरी की पावर सात थी, तो उसको हमने इस तरह से यहाँ पे दिखाया हुआ है कि ये लिखा हुआ है आपके क्वेश्चन में। और इसको जब हम एक की एक अपॉन में कुछ भी होगा, नीचे वाली संख्या को जब ऊपर ले जाएंगे तो उसकी पावर जो होती है ना वो माइनस हो जाती है, यानी कि माइनस में ऋणात्मक हो जाती है वो। तो तीन की पावर तीन तो थी लेकिन ऋणात्मक हो गई जब हम इसको ऊपर ले गए, यानी कि एक को हटाया। जब अब एक को हटाया तो हमारे पास ये वाली संख्या बनी और फिर जो है आप जानते हो घात से घात गुणा हो जाता है, तो माइनस तीन से सेवन जो है गुणा हो गया और सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन होता है, तो ये माइनस का चिन्ह है, तो माइनस से जो भी संख्या गुणा होती है वो जानते हो आप माइनस में ही उत्तर आता है, तो यहाँ पर तीन की घात माइनस इक्कीस आ गई। बहुपद पाँच एक्स क्यूब है यहाँ पर, प्लस में फोर एक्स स्क्वायर है, प्लस सात एक्स की घात लिखी है। जब घात आपसे पूछे यानी कि पावर पूछे ना, तो पावर सबसे ज़्यादा वाली लिखनी है, तो इसकी पावर कितनी है, सबसे ज़्यादा तीन है, फिर दो है, फिर एक है, जो कुछ भी नहीं होता वहाँ पे एक होता है। तो यहाँ पे इसकी सबसे ज़्यादा घात क्या है, तो हम लिख देंगे इसकी घात जो है, पावर जो उसकी बोलते हैं हम, घात तीन है, बस इतना इसका उत्तर हो जाएगा। इस तरह से अगले क्वेश्चन की बात करें, यहाँ पूछा गया है बहुपद पी एक्स जो दिया गया है आपको पाँच x minus four x square plus three का x बराबर एक पर मान ज्ञात कीजिए, यानी कि x का मान आपको एक लिखना है हर जगह पे। इस संख्या में ये जो आपको क्वेश्चन दिया गया है इसमें हर जगह पे x की जगह एक रख दीजिए, तो क्या होगा, तो हम पी एक्स यानी कि हम लिखेंगे जब इसको सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे हम सॉल्व करके देख लेते हैं। देखिए आपको जो क्वेश्चन दिया गया है इसमें p और x की जगह हमें एक लिखना है, ठीक है, और बराबर में फिर से आपको पाँच एक्स दिया है तो पाँच तो है ही आपके पास में, x की जगह फिर से हमें एक लिखना है, तो पाँच गुणा वन हो गया पाँच एक्स, ठीक है। फिर आपको माइनस का दिया है साइन, तो माइनस लगाइए, फिर चार लिखा है चार लगाइए, फिर गुणा में आपको एक्स स्क्वायर दिया हुआ है तो गुणा और x का मान दिया है एक, हम हाँ हर जगह एक, एक ही रखेंगे तो एक्स स्क्वायर कर दीजिए, और इसी तरह से प्लस में तीन है तो प्लस तीन कर दीजिए, ठीक है। अब देखिए इसको सॉल्व कर लीजिए कितना जाएगा, पी वन पे जो इसकी वैल्यू आ रही है वो कितनी हो जाएगी, पाँच गुणा एक पाँच ही होता है, माइनस का तो माइनस रहने दो, ठीक है, और एक का स्क्वायर एक ही होता है, यानी कि माइनस का चार ही आएगा, और प्लस का तीन है, यानी कि पी वन पे जो मान निकल रहा है वो कितना निकल रहा है, पाँच माइनस चार कर दीजिए तो आपके पास आ गया एक, है ना, प्लस का तीन तो था ही, तो प्लस का तीन करोगे तो कितना हो गया, यहाँ पर तो इसका मान तो एक आया और यहाँ पे प्लस का तीन था, यानी कि टोटल वैल्यू आ गई आपके पास में चार, तो ये हमारे पास उत्तर आ गया इसका। अब आगे बढ़िए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कार्तीय तल में किसी बिंदु की स्थिति निर्धारित करने वाले क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर रेखाओं के नाम लिखिए। तो देखिए इसमें जो है हमारे एक एक्स रेखा होती है और एक वाई रेखा होती है, आप जानते हो, ठीक है। एक्स को क्या कहते हैं हम, भुज कहते हैं, भुज कहा जाता है इसको, और वाई को क्या कहते हैं हम, कोटि कहते हैं।
अब x क्या है, x जो है आपका क्षैतिज है, क्षैतिज होता है x और ऊर्ध्वाधर होता है y, ठीक है, इसलिए आपको समझ लेना है। अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है उसकी बात करते हैं। समीकरण minus two x plus three y equals to six को a x plus b y plus c equals to zero के रूप में लिखिए और ए बी सी के मान बताइए। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, सिंपली जो है यहाँ पर देखो बराबर का साइन लगा हुआ है, यहाँ बराबर में जीरो लाना है, तो इस वाली छः को इधर ले जाओ, तो हमारे पास संख्या क्या बन जाएगी, two x plus three y बराबर के इधर जब जाएंगे तो ये प्लस का है तो इधर हो जाएगा माइनस का, और जहाँ पे कुछ नहीं है वहाँ पे क्या बच जाएगा, ज़ीरो, ठीक है। तो ये संख्या बन गई हमारी। अब यहाँ पर जो है इसको कंपेयर कर लेते हैं इससे, तो देखो ए की जगह क्या है, हमें ए बी और सी का मान लिखना है। तो यहाँ पर देखेंगे, यहाँ ए बराबर कितना हो जाएगा, तो ए बराबर आप देख रहे हो एक्स की जगह तो एक्स है, वाई की जगह वाई है और सी की जगह छः है, वही माइनस का है। तो ए की जगह क्या है, ए की जगह माइनस दो है, तो ए का आंसर आ गया कि ये माइनस दो है, कोमा बी बराबर कितना है, तो बी बराबर जो है प्लस का तीन है तो तीन लिख देंगे, और कोमा में सी बराबर कितना है, तो सी बराबर जो है माइनस छः है, माइनस का जब भी साइन आता है तो माइनस लिखते हैं, यहाँ पे माइनस का छः आ जाएगा। तो ये हमारे पास इसका आंसर हो गया। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं। यहाँ पूछा गया आपसे के का मान ज्ञात कीजिए जबकि x बराबर दो हो, y बराबर एक हो, समीकरण आपका ये है। यहाँ पे k का मान क्या हो जाएगा, भाई इसमें आपको x के जगह पे दो रख देना है, y की जगह पे एक रख देना है। तो यहाँ पे देखिए दो तो दो है ही, गुणा में x है तो गुणा में x का मान कितना बोल रहा है, ये दो रखिए तो दो रख देंगे, प्लस है फिर तीन है, y का मान बोल रहा है ये एक रखिए, एक रख दीजिए, बराबर k है कर दिया, दो गुणा दो कितना हो गया, चार हो गया, ठीक है, प्लस में तीन गुणा एक कितना हो गया, तीन हो गया, बराबर k है, तो k का मान कितना आ गया, सात आ गया। ये हमारे पास उत्तर हो गया, k का मान कितना आया, सात आया। अब यहाँ पे एक बिंदु से होकर कितनी रेखाएं खींची जा सकती है, भाई कोई बिंदु है यहाँ पर, अब इस बिंदु से आप कितनी रेखाएं खींच सकते हैं, तो आप अनंत खींच सकते हैं। देखो ऐसे इधर भी रेखा खींच सकते हो, इधर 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 आप खींचते जाओ, जितनी रेखाएं आप खींच सकते हो ना उतनी रेखाएं आप खींच सकते हो, यानी कि हम कह सकते हैं अनंत। मूल बिंदु के निर्देशांक लिखिए। मूल बिंदु के निर्देशांक हमेशा जानते हो आप, मूल बिंदु कैसा होता है आपका, x और y होता है ना, ये x हो गया, ये y हो गया, और इसका मूल बिंदु क्या होता है, ये सेंटर वाला, इस सेंटर पे क्या होता है, हमेशा जीरो जीरो होता है, x का मान भी जीरो होता है, y का मान भी जीरो होता है इस पॉइंट पे, वही बोल रहा है मूल बिंदु, उसी को बोलते हैं मूल बिंदु, ठीक है, ओरिजिन जिसको इंग्लिश में बोला जाता है। तो जीरो और जीरो निर्देशांक हो गए, जीरो कॉमा जीरो, ठीक है, ये इसका उत्तर हो गया। आगे आ जाइए, यहाँ पे बोला गया गणित की परीक्षा में दस विद्यार्थियों द्वारा प्राप्त किए गए अंक निम्नलिखित है। यहाँ पे अंकों की संख्या दे रखी है आपको कि भैया ये अंक है, पचपन है, छः, इसके बाद छत्तीस है, पचानवे है, फिर तिहत्तर है, साठ है, बयालीस है, पच्चीस है, अठहत्तर है, पचहत्तर है और बासठ है। इनका परिसर क्या होगा? परिसर क्या होता है, अधिकतम संख्या माइनस में न्यूनतम संख्या।
जो आपका परिसर होता है ना, इसका सूत्र होता है अधिकतम मान माइनस में न्यूनतम मान, ठीक है, ये माइनस कर देते हैं तो परिसर क्या हो जाएगा, अधिकतम मान देखिए इसमें सबसे बड़ी संख्या कौन सी है, या फिर आप लिख सकते हैं सब बड़ी संख्या में से छोटी संख्या। यहाँ पे सबसे बड़ी संख्या आपको दिख रहा है पिचानवे, तो आपने लिखा पिचानवे, माइनस में सबसे छोटी संख्या पच्चीस, उसके अलावा कोई छोटी संख्या नहीं है, पच्चीस, कितना आ जाएगा सत्तर, ये उसका आंसर हो गया। अब आगे देखिए छत्तीस बटे सौ भिन्न को दशमलव रूप में लिखिए और बताइए इसका दशमलव प्रसार किस प्रकार का है। तो छत्तीस बटे सौ को हम भाई नीचे दो जीरो है तो पॉइंट लग जाएगा, तो हम लिख सकते हैं इसको पॉइंट थ्री सिक्स, ठीक है, ये तो हो गया इसका दशमलव रूप। अब ये शांत है या नहीं है, और शांत होने के लिए क्या होता है कि नीचे जो आपका सौ है, नीचे वाली संख्या क्या होती है, पाँच बटे एम और दो बटे एम और पाँच बटे एन के रूप में होनी चाहिए, है ना। यानी कि ऊपर की संख्या तो छत्तीस मान लो, छत्तीस की छत्तीस ही रहेगी, नीचे वाली संख्या को हम पाँच बटे, तो इसको हम क्या करते हैं, इसका लघुत्तम समावर्त्य ले लीजिए, सौ का पहले निकाल लेते हैं कितना होता है, तो दो से चला जाएगा पचास बार में, फिर दो से चला जाएगा पच्चीस बार में, फिर पच्चीस तो दो से नहीं जाएगा, पाँच से जाएगा पाँच बार में, और फिर पाँच से ये चला जाएगा पाँच बार, एक बार में। तो हमारे पास जो इस संख्या का मान आया वो आ रहा है दो की घात दो, तो दो की पावर दो गुणा में पाँच की घात दो, ठीक है। तो दो की घात एम और पाँच की पावर एन के रूप में होनी चाहिए, तो नीचे दो और पाँच आ रहा है, अगर इसके अलावा कुछ भी आता तो ये गलत हो जाता है, यहाँ पे मतलब इसको अशांत मानते हैं। अब ये दो और पाँच आता है हमेशा जब नीचे तो ये शांत होता है, तो अतः, अतः ये है शांत आवर्ती है, ठीक है। दशमलव प्रसार किसका कैसा है इसका, शांत आवर्ती है। अब खंड ब की बात करें, इसी तरह से प्रश्न पूछे गए, अच्छे प्रश्न हैं, इनको आराम से कर सकते हो आप। अब ये ज़ीरो पॉइंट फोर सेवन की यहाँ पे आपको बार दे रखा है, तो पी बाई क्यू यानी कि आपको रेशनल नंबर में बता के लिखना है, के रूप में व्यक्त करना है, जहाँ पी और क्यू जो है पूर्णांक है, तो आराम से कर सकते हो, जानते हो दशमलव हटाओगे तो क्या हो जाएगा, हम माइनस करके लिख देते हैं। यूक्लिड द्वारा की गई अभिधारणाओं में से कोई भी दो अभिधारणाएं लिखी है। यूक्लिड विभाजन जो परिमेय है आपने पढ़ा होगा, तो उसकी क्या अभिधारणाएं हैं, उसकी दो अभिधारणाएं आपको लिखनी है। एक, दी गई किरण के प्रारंभिक बिंदु पर नब्बे के कोण की रचना कीजिए, तो आप आसानी से बना सकते हैं, कोई भी किरण है, ठीक है, आपको कोई भी किरण दे रखी है, मतलब ये मान लीजिए यहाँ से दे करके आपको यहाँ से सीधी एक कोई किरण दे रखी है, लाइन दे रखी है, तो इस लाइन को खींचोगे ठीक है, यहाँ पर जैसे कि ये लाइन खींचोगे आप तो इस लाइन पे जो है आपका प्रारंभिक बिंदु ये है, इस बिंदु से आपको रचना करनी है तो आप क्या बनाते हो, यहाँ पे एक कोण बनाते हो, ठीक है, डी रख प्रकार की सहायता से, और फिर उसको काटते हो, फिर काटते हो तो नब्बे डिग्री का कोण बन जाता है। आपको स्कूल में सिखाया होगा, बताने की जरूरत नहीं है। एक टीम ने फुटबॉल के दस मैचों में निम्नलिखित गोल किए हैं, ये सारे गोलों की संख्या है, इन गोलों का माध्य निकालना है। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है कि भाई माध्य कैसे निकाला जाता है, बताया हुआ है कई बार आप लोगों को, तो ये चीज़ें तो बताने की जरूरत है नहीं। पचास दशमलव स्थान तक शुद्ध पाई का मान नीचे दिया गया है, जैसे पाई का मान कुछ दे दिया तीन पॉइंट एक चार, फिर कुछ और दे दिया, कुछ और दे दिया, ऐसे बच्चे ने काट दिया, तो इस तरह से बहुत सारे मान दिए गए हैं, ठीक है। पहला क्वेश्चन इसमें पूछा गया है, दशमलव बिंदु के बाद आने वाले जीरो से नौ तक के अंकों का एक बारंबारता बंटन बनाइए, और दूसरा जो सबसे अधिक बार सबसे कम बार आने वाले अंक कौन कौन से हैं। तो इसमें जो है अभी तो यहाँ पे दिख नहीं रहा कि कौन कौन से हैं, अगर होते तो मैं बताया था। चलिए भाग स जो आपका शुरू होता है, यहाँ पे क्या बोला गया है, बारह एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स प्लस एक के गुणनखंड कीजिए। तो आप इसका गुणनखंड कर सकते हो भैया, अंदर वाले को ऐसा तोड़ो कि यहाँ पर जो है आपका प्लस माइनस करो तो सात आ जाए, और गुणा भाग करो तो आपका बारह आ जाए, है ना, गुणा करो तो बारह आ जाए। तो क्या हो जाएगा, माइनस का तीन और माइनस का, यानी कि हम क्या लिख सकते हैं इसको बारह एक्स स्क्वायर, ठीक है, माइनस का अगर मैं आ, क्या ले लूँ, माइनस का चार ले लेते हैं ना, माइनस के यहाँ पे चार एक्स लिख दूँ और चार तीन बारह हो जाएगा ना, और माइनस का तीन एक्स प्लस का वन, है ना। तो देखो आप माइनस का ती चार और माइनस का तीन सात, माइनस का सात बनता है, और चार तीन बारह, ये बारह होता है। तो इस तरह से ये गुणनखंड हो गया। अब आप इसका जो है कॉमन निकाल लो, कॉमन निकालोगे तो चार इसमें कॉमन आ जाएगा, ठीक है ना, कॉमन आ गया चार, तो अंदर क्या बचेगा तीन और इधर बचेगा एक। इस तरह से यहाँ पे तीन कॉमन ले लोगे तो यहाँ पे क्या बचेगा, यहाँ पे एक कॉमन ले लोगे तो यहाँ पे भी तीन बचेगा और यहाँ पे भी एक बचेगा, ठीक है ना। तो इस तरह से जो आप आंसर लिख सकते हैं। इसको कर लेते हैं, इधर लो, हमने अब यहाँ से कॉमन लेना है, पहले इसमें से लेते हैं फिर इसमें से लेते हैं। तो हम क्या लिख सकते हैं, यहाँ पे मैंने चार कॉमन लिया तो अंदर क्या बचेगा, यहाँ पे अगर चार इसमें से निकालोगे तो चार तीन बारह, यानी कि तीन एक्स बच गया और माइनस का एक बच गया। इस तरह से यहाँ पे अगर मैं कॉमन लूँ तो क्या बचेगा, तो यहाँ पे अगर मैं कॉमन लेता हूँ माइनस का वन, तो अंदर क्या बचेगा, यहाँ पे बचेगा आपके पास तीन एक्स, ठीक है, और माइनस का एक, क्योंकि माइनस माइनस ये माइनस का एक है और माइनस का एक गुणा करोगे तो प्लस का वन हो जाएगा ना, तो इस तरह हो गया। गुणनखंड क्या हो जाएगा इसका, यहाँ पर चार माइनस एक, एक गुणनखंड आया चार माइनस एक, और दूसरा गुणनखंड आया आपका यहाँ पर three x minus one, ठीक है। अच्छा यहाँ पर हमने क्या करा, मैं एक मिस्टेक कर दी है। यहाँ पर तो दोनों में एक्स है ना, और यहाँ पर एक्स नहीं है, तो यहाँ पर हमें क्या करना है, सॉरी थोड़ा सा मिस्टेक है, इसको सही कर लेते हैं। एक मिस्टेक क्या है देखिए ध्यान से, यहाँ पर मैं ये एक्स हटा देता हूँ, यहाँ पर भी ये एक्स हटा देता हूँ, यहाँ पे भी मैं ये एक्स हटा देता हूँ। चाहे दोबारा कर लेते हैं यहाँ पे, ठीक है ना, आपको समझ में नहीं आएगा फिर क्या कन्फ्यूज़न करना आपको। हम तो एक्स भी कॉमन लिए हैं ना, तो एक्स को तो बाहर छोड़ना पड़ेगा ना। अब यहाँ पे हम चार एक्स पूरा का ले सकते हैं, इसमें भी एक्स है इसमें भी एक्स है, तो चार एक्स को कॉमन ले लीजिए, तो फोर एक्स कॉमन ले लिया तो अंदर क्या बचेगा आप देखो, चार तीन बारह, केवल तीन बचेगा, ठीक है, और माइनस का चार एक्स है ना, तो एक बच गया। इसी तरह से इधर देखो, यहाँ पर मैं क्या कॉमन ले लूँ, यहाँ पे कॉमन ले लेता हूँ अगर एक, ठीक है ना, तो यहाँ पे क्या बचेगा आपके पास में, देखिए कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन हो गया है। तो डिस्टर्ब मत करो बच्चों, बैठो शांति से थोड़ा सा, एक बार मैं कर लूँ इसको क्लियर। देखो यहाँ पे तीन एक्स बचा तो चार तीन बारह एक्स स्क्वायर ये आ गया, माइनस का है माइनस का साइन लगाया, चार एक्स इधर है चार एक्स इधर है, यानी कि यहाँ पे एक बचा, फिर माइनस का साइन लगाया। अब हमारे पास यहाँ पर तीन एक्स प्लस वन है, तो हम माइनस का अगर एक ले लेते हैं बाहर, तो यहाँ पे भी क्या बचेगा, तीन एक्स माइनस का वन, है ना। अब गुणा करो, देखो माइनस का थ्री एक्स से गुणा करोगे तो माइनस का थ्री एक्स ही आएगा, और माइनस का वन से माइनस के वन को गुणा करोगे तो प्लस का वन बन जाएगा। तो ये हमारे पास संख्या आ गई, यानी कि हमारे पास जो गुणनखंड बन रहे हैं वो बन गए चार एक्स माइनस वन, एक तो गुणनखंड बाहर बाहर वाला बन गया ये चार एक्स और माइनस वन वाला ये, और एक अंदर वाला तीन एक्स माइनस वन और तीन एक्स माइनस वन, तो एक गुणनखंड ये बन गया तीन एक्स माइनस वन। ठीक है, यहाँ से निकाल सकते हो, कोई भी गुणनखंड ले लो। पहले तो चार एक्स माइनस वन को ज़ीरो के बराबर किया तो यहाँ पर जो है चार एक्स बराबर क्या आ जाएगा, इधर माइनस का वन है उधर जाके प्लस का वन हो जाएगा, एक्स बराबर क्या हो जाएगा, एक्स बराबर हो जाएगा एक बटे चार। इसी तरह से दूसरा निकालूं तो तीन एक्स माइनस वन बराबर ज़ीरो किया तो तीन एक्स बराबर क्या हुआ एक, और एक्स बराबर क्या हो जाएगा एक बटे तीन। तो ये हमारे पास ये दोनों उत्तर आ गए। इस तरह से गुणनखंड करते हैं, आपको बताया होगा स्कूल में। एक बटे अंडर रूट सात माइनस दो के हर का परिमेयकरण करिए। परिमेयकरण का मतलब क्या होता है कि नीचे वाली जो संख्या है पूरी की पूरी इसी के अपोजिट साइन से जो है ऊपर नीचे गुणा कर देते हैं, यानी कि एक बटे अंडर रूट सात माइनस दो दिया हुआ ना, तो आपको गुणा करना है अंडर रूट सात प्लस दो से बटे में अंडर रूट सात प्लस दो से, यानी कि माइनस था तो हमने प्लस प्लस से गुणा भाग दोनों कर दिया, तो बराबर हो गया भाई, कट जाएगा वापिस से ही आ जाएगा ना। अब इसको जो है इससे गुणा करोगे तो कितना आ जाएगा, अंडर रूट सात प्लस का दो, है ना, और नीचे क्या आ जाएगा, नीचे आपका जो है ये ए माइनस बी और ए प्लस बी का फॉर्मूला बन गया। तो हम कह सकते हैं कि अंडर रूट सात का स्क्वायर, अब ये a minus b, a square minus b square क्या है, माइनस का टू का स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ पे सॉल्व कर लो, ये सात का स्क्वायर करोगे तो सात ही रहेगा, माइनस टू को करोगे तो कितना चार हो जाएगा। हम लिख सकते हैं इसको कि ये हो गया under root seven plus two upon सात माइनस दो का स्क्वायर चार हो गया, घटा लो तो ये आ जाएगा आपके पास में under root seven minus plus two upon सात माइनस चार कितना तीन, तो ये हमारे पास इसका आंसर आ गया। आकृति को देख करके निम्न को लिखिए। बी के निर्देशांक बताने हैं आपको। बी देखिए कहाँ पर है, बी आपका ये है। इस बी के निर्देशांक क्या है, तो बी के निर्देशांक है माइनस के पाँच, क्योंकि ये बी जो है पॉइंट माइनस पे है और पाँच पे है, ठीक है। और इसी तरह से प्लस का दो है, ये रहा प्लस का दो, ठीक है। तो ये प्लस का दो है और ये है जो आपका माइनस का पाँच। तो बी के निर्देशांक क्या हो गए, एक्स का पहले लिखते हैं तो एक्स का मान आ रहा है माइनस का पाँच कोमा दो वाई का मान, तो ये हो गया बी के निर्देशांक। सी के निर्देशांक कितने हैं, सी पे आ जाइए, सी ये रहा, ठीक है। सी पर जो है एक्स का मान पाँच आ रहा है, कोमा वाई का मान भी पाँच आ रहा है, तो माइनस का पाँच है ये। निर्देशांक माइनस तीन और माइनस पाँच द्वारा पहचाना गया बिंदु कौन सा है, तो माइनस तीन देखिए, माइनस तीन कहाँ पर है, तो आपको माइनस तीन देखो, पहले एक्स का मान होता है ये और वाई का मान होता है ये, तो एक्स का मान देखिए एक्स लाइन पे माइनस तीन किधर है, माइनस तीन यहाँ पर है, ठीक है। और वाई का मान माइनस पाँच, वाई माइनस पाँच नीचे की तरफ होता है, तो ये रहा वाई माइनस पाँच, यानी कि जो है ये बिंदु ए है, ठीक है। तो हम कह सकते हैं पहचाना गया बिंदु क्या है, ए है। डी का भुज, तो भुज क्या होता है, तो एक्स का मान होता है, ठीक है ना। तो डी का भुज देखिए A B C D, D ये रहा, डी का भुज कितना आ रहा है, छः आ रहा है, यहाँ पे आ जाएगा आंसर छः। बिंदु एल के निर्देशांक, बिंदु एल देखिए कहाँ पर है, बिंदु एल आपको कहीं दिखाई दे रहा है, मुझे तो नहीं दिखाई दे रहा है इसमें कहीं। और एम के निर्देशांक भी पूछ रहा है, जब एम और एल का पूछ रहा है तो एम और एल तो इसमें होना चाहिए, एग्जाम पेपर में मिस्टेक लग रहा है मेरे को, है ना। हम्म, इसमें एम और है ही, दिया ही नहीं है। चलिए आगे कैसा क्वेश्चन है, एक चतुर्भुज के कोण जो है तीन पाँच नौ और तेरह के अनुपात में है, तो चतुर्भुज के सभी कोण ज्ञात कीजिए। भैया चतुर्भुज है आपका, चतुर्भुज बना लेते हैं कोई एक, मतलब मान लीजिए इस तरह का चतुर्भुज हो गया आपका। अब इस चतुर्भुज के जो है आपको कोण दिए, कोण जो है वो एक, एक है तीन, अरे बाहर लिखते हैं, एक है तीन, एक है पाँच, एक है नौ और एक है तेरह। सारे के सारे एक्स मान लेते हैं तभी तो हमारे को पता चलेगा कि सबकी वैल्यू क्या आएगी। एक्स है, ये भी एक्स है, ये भी एक्स है और ये भी एक्स है। सारे कोणों का जो योग होता है, इस कोण का योग, इस कोण का योग, इस कोण का और इस कोण का, इन सभी कोणों का योग जो है 360 होता है चतुर्भुज के। तो हम कहेंगे तीन प्लस में पाँच प्लस में नौ प्लस में तेरह, तीन एक्स प्लस पाँच एक्स प्लस नौ एक्स प्लस तेरह एक्स, ये कित-, कितना होता है? तीन, चारों कोणों का योग 360 डिग्री। अब जोड़ लीजिए कितना होता है, तो पाँच और तीन आठ, आठ और नौ, आठ और नौ सत्रह, और सत्रह और तेरह तीस, यहाँ पे आ गया तीस एक्स बराबर तीन सौ साठ डिग्री। तो एक्स का मान कितना हो जाएगा, तो एक्स निकालिए, एक्स बराबर क्या हो जाएगा, तीस से ये हो जाएगा भाग, तीस से भाग कर देंगे तो जीरो से जीरो कट गया और तीन से कट गया ये तीन एकम तीन और तीन दूनी छः, यानी x बराबर आ गया बारह डिग्री। X का मान बारह डिग्री है तो तीन गुणा बारह हो जाएगा, यहाँ पे पहला मान तो तीन गुणा बारह, यहाँ पे पाँच गुणा बारह, यहाँ पे नौ गुणा बारह और यहाँ पे तेरह गुणा बारह। अब गुणा करके निकाल लीजिए, आंसर आ जाएगा। चित्र में जो है ए बी समानांतर है डी ई, ए बी जो है समानांतर है डी ई के, यानी कि दोनों पैरेलल है। कोण बी ए सी पैंतीस डिग्री है, बी ए सी यानी कि ये पैंतीस डिग्री बोल रहा है, और सी डी ई तिरपन डिग्री है, सी डी ई तिरपन डिग्री है, ये तिरपन बोल रहा है, सही है। फिर कोण डी सी ई ज्ञात कीजिए, कोण डी सी ई ये ज्ञात करना है आपको, डी सी ई आपको ये फाइंड आउट करना है। अब आसानी से आप बता सकते हैं इसमें कि भैया इसका कितना आंसर आना चाहिए। देखो ये आपका कोण है, ये ट्रायंगल बन रहा है ना आपका, इसमें अगर इस लाइन को थोड़ा सा हम एक्सटेंड करें इस तरह से, तो आपका जो ये एंगल है, ध्यान रखिएगा ये वाला भी लाइन एक्सटेंड कर दीजिए, तो यहाँ पर जो 35 डिग्री का एंगल है ना, ये 35 डिग्री का यहाँ पे भी बनता है, सही है ना। यहाँ पे भी कितना बनेगा, 35 का बनेगा। और 35 के अलावा यहाँ से इस तरह से हम जाएं इस तरह से, तो यहाँ पर ये पूरा एंगल कितना बन जाएगा, ये बनता है 180 का। 180 में से 35 में निकाल लीजिए, बाहर का ये वाला कोण कितना आ जाएगा, 180 माइनस पैंतीस कर लीजिए तो ये आ जाता है पैंतालीस, पैंतालीस और पाँच पचास और तीस अस्सी, यहाँ पे आता है एक सौ पैंतालीस डिग्री, ये बाहर का कितना, ये वाला कोण, ये आपका आ गया कि ये आपका 145 है। ध्यान रखिएगा। फिर आपको पता है कि यहाँ 145 तो यहाँ तक है केवल, यहाँ से आगे का कोण भी कितना होता है, ये टोटल मिला के 180। अब 180 में से 45 निकालोगे तो अंदर वाला कोण कितना हो गया, 35 का। यानी कि ये वाला जो कोण है, आप सीधा सीधा ये भी कह सकते हो कि अगर ये 35 है तो अंदर वाला भी कितना होता है, 35 ही होगा। ये भी कितना हो गया, 35 डिग्री हो गया। <coughs> सॉरी, अब ये 35 है तो तीसरा कोण निकालने में हमारे को दिक्कत नहीं है, क्योंकि हम तीनों कोणों का योग जानते हैं, वो तीनों कोणों का योग जो है 180 डिग्री होता है। तो यहाँ पे तिरपन प्लस पैंतीस और ये मान लिया एक्स या सी मान लो, तो ये कितना हो गया, 180 बराबर कितना हो गया, पैंतीस प्लस सी प्लस तिरपन। अब निकाल लो इसको आप, 180 डिग्री माइनस पैंतीस माइनस तिरपन बराबर सी का मान आएगा, जो सी हमें निकालना है। अब इसको घटा लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। चित्र में चतुर्भुज ए बी सी डी में ए सी बराबर ए डी और ए बी कोण ए को समद्विभाजित करता है, तो सिद्ध कीजिए कि ये सर्वांगसम है। तो भैया ये सर्वांगसम का नियम का अनुपालन करना है, ठीक है। ये आपका जो है ये लाइन और ये लाइन जो है, इसने क्या बोला है, ये समद्विभाजित करने के बाद जो ए बी जो समद्विभाजित करता है ना, यानी कि ये दोनों को बराबर हिस्सों में बांट रहा है, ठीक है। इसमें कॉमन क्या हो गया, ए बी हो गया, दोनों त्रिभुज ये और ये में ये कॉमन है ए बी, और त्रिभुज ए सी, त्रिभुज ए सी बी में आपका जो कॉमन है वो क्या है, देखो आपको तीन चीज़ें कॉमन निकालनी है, तीनों चीज़ें आपको पता है। जैसे कि ट्रायंगल त्रिभुज की बात करूं, त्रिभुज ए सी बी ले लो, ए सी बी, और एक त्रिभुज हम लेते हैं ए डी बी, त्रिभुज ए डी और बी, दोनों में क्या कॉमन है ये देख लो। कॉमन की बात कर रहा हूँ मैं, डायरेक्ट केवल आपको बता रहा हूँ। ए सी बी में क्या है, ए सी कॉमन है, ए सी कॉमन है, ठीक है। तो ए सी कॉमन है और इधर क्या कॉमन है, ए डी कॉमन है, ए डी, और दोनों क्या है ये बराबर है, तो ए सी बराबर क्या हो गया आपका, ए सी बराबर ए डी। और दूसरी चीज़ और क्या कॉमन हो सकती है, ये एंगल ए दोनों में आ रहा है, एंगल ए बराबर एंगल ए, तो इसमें एंगल ए और इसमें भी एंगल ए है, तो ये भी दोनों बराबर हो गए। तीसरी चीज़ क्या आ रही है, हम कह सकते हैं ए बी जो है दोनों में कॉमन है, ए बी रेखा जो है दोनों में उभयनिष्ठ है, तो ए बी बराबर हो रहा है ए बी दोनों त्रिभुज में। मैं केवल आपको समझाने के लिए लिख रहा हूँ। तो इस तरह से आप तीनों चीज़ बता दोगे, अतः जो है हम बता सकते हैं कि ये जो है सर्वांगसम है। बस इतना सा आपको करना है, थोड़ा सा ही। एक समबाहु त्रिभुज की रचना कीजिए, जबकि इसकी एक भुजा की लंबाई पाँच सेंटीमीटर आराम से कर सकते हो। समबाहु त्रिभुज, समबाहु ध्यान रखना, जिनकी बाहुएं समान होती हैं।
निम्नलिखित संख्या युग्मों को कार्तीय तल के बिंदु के रूप में आल, आलेखित कीजिए। अक्षरों का पैमाना एक सेंटीमीटर बराबर एकक लीजिए। अच्छा, x का मान जो है माइनस तीन है, फिर ज़ीरो है, फिर माइनस एक है, फिर चार है, फिर दो है। उसी समय जब x का मान माइनस तीन लोगे तो y का मान सात लेना है। इस तरह y का मान जीरो जब रहेगा x का मान तो आपको y का मान उस समय दिखाना है तीन पॉइंट पाँच। फिर x minus एक लेना है तो ये रहेगा माइनस तीन, चार चार बराबर रहेंगे और दो और माइनस तीन रहेगा। तो आपको पता ही है, इस तरह से आप जो है बनाओगे। ये y हो गया, ये x हो गया। इधर सारे के सारे जो है जीरो से शुरुआत करोगे, zero, one, one point two, one point three, क्योंकि यहाँ पे पॉइंट की बात हो रही है तो one point two, one point three, one point four, one point five इस तरह से जाते जाओ। तो इधर लिखोगे इस तरह से one point two, one point two, minus में लिखोगे, इधर माइनस आएगा सारा, इधर प्लस आएगा, ऊपर वाला जो वाई रेखा पे चलेगा वो प्लस का रहेगा, इधर नेगेटिव रहेगा। अब जो है आपको बताना क्या है भैया, एक्स बिंदु पर माइनस तीन कहीं पर आता है, मान लो कि यहाँ पे माइनस तीन आया, ठीक है, सॉरी इधर तो प्लस का रहता है, इधर आएगा कहीं एक्स का मान माइनस तीन, यहाँ पे माइनस तीन आया तो आप वहाँ पे वाई का मान सात दिखाओगे और वाई प्लस का है सात, तो वहाँ पे मान लीजिए वाई का मान कहीं ऊपर यहाँ पे प्लस का सात आया, ठीक है। तो इस जगह को आपको इस तरह से और इस बिंदु को इस तरह से मिला देना है। ये पॉइंट हो गया माइनस तीन और सात। इस तरह से सब आपको दिखाने होंगे, जैसा कि हमने ऊपर क्वेश्चन देखा था ना अभी, इस तरह से आपको दिखाना है। ये सारे पॉइंटों को लिखना है पहले, इधर माइनस आएगा, इधर सारे प्लस की संख्या रहेगी, इधर नीचे माइनस का रहेगा। और फिर जो माइनस का आपको जो बिंदु दी गई है एक्स लाइन पे देखो क्या दिया गया है, एक्स वाला बिंदु को टच कर लेना, ये रहा माइनस तीन, तो माइनस तीन जहाँ पे आपको दिखेगा तो इस तरह से आप जो है माइनस तीन मान लो यहाँ पे आया तो ये माइनस तीन हो गया। और इसी में बोल रहा था कि वाई का मान सात होगा, तो मान लो छः तक दिया गया तो मान लो यहाँ पे कहीं सात होगा, ठीक है। तो ये बिंदु इस तरह से बढ़ाइए और इस बिंदु को जो है आप सीधा ऊपर ले जाइए, इस तरह से, इस तरह से सीधा इसको इस तरह से लाइए, जहाँ ये बिंदु कटेगा वहाँ पर जो है माइनस तीन कोमा सात जो है आपका आ जाएगा, ठीक है ना। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। अब आइए आपका नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कैसा है, एक त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करो जिसकी भुजाएँ आठ सेंटीमीटर और ग्यारह सेंटीमीटर है तथा उसका परिमाप दे रखा है। त्रिभुज का परिमाप जानते ही हो आप क्या होता है। इसके बाद जो है यदि बिंदु तीन कोमा चार समीकरण तीन वाई बराबर ए एक्स प्लस सात के आलेख पर स्थित है तो ए का मान जो है ज्ञात करना है। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। यहाँ पर जो दिया गया है इसमें पूछा गया आपसे उपयुक्त सर्वसमिकाएं प्रयोग करते हुए निम्नलिखित में से प्रत्येक का मान ज्ञात कीजिए। यहाँ पे जो भी आप सर्वसमिका लगाना चाहें इसमें सभी में लगेगा, ठीक है ना। यहाँ पे one zero three into one zero seven है, ठीक है, ध्यान रखना है आपको सर्वसमिका कौन सी लगेगी। और यहाँ पर जो है एक सौ दो का क्यूब है। अब यहाँ पर जो है आपका रेखीय समीकरण x plus Y बराबर चार का आलेख खींचिए, तो आप x plus चार का जो आलेख कैसे खींचेंगे भाई, किसी x का मान निकाल लीजिए या y का मान निकाल लीजिए। यहाँ बच्चे ने लिखा भी है सॉल्व करते समय, x बराबर क्या हो जाएगा माइनस का फोर वाई, यहाँ पे प्लस का है तो ये यहाँ पे माइनस का फोर वाई बिल्कुल सही है कि यहाँ पे जाओगे माइनस फोर वाई नहीं होगा, यहाँ पर जो है x का मान फोर माइनस वाई आएगा। यहाँ पे भी बच्चे ने ये गलत लिखा है। एक त्रिभुज और एक समांतर चतुर्भुज का एक ही आधार है। अच्छा, दोनों का आधार एक ही है, यानी कि एक ही आधार पे एक ही ज़मीन पे टिके हुए हैं और क्षेत्रफल भी एक ही है। अच्छा, उन दोनों का क्षेत्रफल जितनी ज़मीन उसके पास है उतनी ज़मीन इसके पास है। यदि त्रिभुज की भुजाएं जो है 26, 28 और 30 सेंटीमीटर है तथा समांतर चतुर्भुज 28 सेंटीमीटर के आधार पर स्थित है, यानी कि आधार जो है वो 28 बोल रहा है स्थित है, तो उसकी संगत ऊंचाई जो है आपको ज्ञात करनी है। आसान सा क्वेश्चन, इसी में अथवा भी दिया गया है। एक समचतुर्भुजाकार घास के खेत में 18 गाय के चरने के लिए घास है। यदि इस समचतुर्भुज की प्रत्येक भुजा जो है 30 मीटर है और बड़ा विकर्ण जो है, सबसे बड़ा विकर्ण वो बोल रहा है कितना, 48 मीटर है, तो प्रत्येक गाय को चरने के लिए इस खेत, इस घास के खेत का कितना क्षेत्रफल प्राप्त होगा। भैया पहले तो पूरा क्षेत्रफल निकाल लो और 18 गायों के हिसाब से आप उसको डिवाइड कर दो। अगला जो है, एक स्थानीय टेलीफोन निर्देशिका के 100 कुल नाम सरनेम यदृच्छया लिए गए हैं, यानी अपनी इच्छा से लिए गए हैं, यदृच्छा लिए गए हैं, और उनसे अंग्रेजी वर्णमाला के अक्षरों का निम्न बारंबारता बंटन प्राप्त किया गया। तो वर्णमाला बंटन 1 से 4 जो है 6 मिले हैं, 4 से 6 जो 30 मिले हैं, 6 से 8 44 और 8 से 12 16, 12 से 30 4। दी गई सूचनाओं को निरूपित करने वाला एक आयत चित्र, आयत चित्र आपको बनाना है, बार ग्राफ, और वर्ग अंतराल बताइए जिसमें अधिकतम संख्या के कुल नाम है। तो आप वर्ग अंतराल जब निकालोगे तो आपको पता ही चल जाएगा। अथवा मैं जो है एक राज्य के विधानसभा चुनाव में विभिन्न राजनीतिक पार्टियों द्वारा जीती गई सीटों के परिणाम नीचे दिए गए हैं। राजनीतिक पार्टियां A B C D E F हैं और जीती गई सीटें पचहत्तर, पचपन, सैंतीस, उनतीस, दस और सैंतीस हैं। मतदान के परिणामों को निरूपित करने वाला दंड आरेख बनाना है, यहाँ पे दंड आरेख बनाना है। किस राजनीतिक पार्टी ने अधिकतम सीटें जीती हैं ये भी बता देना है। तो भाई राजनीतिक पार्टियां आप देख सकते हो, सबसे राजनीतिक पार्टी जो अधिकतम सीट जीतने वाली वो ए है, यहाँ पर दिख रहा है कि इसकी 75 सीटें हैं। तो इस तरह से ये प्रश्न पत्र था जिसको आपको मैंने बताया कि किस ढंग से सॉल्व करना है। इस तरह के प्रश्न पत्र जो हमेशा पूछे जाते हैं, अच्छे तरीके से तैयार करिए ताकि आप जो है एग्जाम में अच्छे नंबर प्राप्त कर सकें। इससे पहले हमने अंग्रेजी का और हिंदी का दे दिया है, जिन बच्चों ने नहीं देखा है वो देख लेना, क्योंकि हर जगह पे एग्जाम जो है सेम टाइम पे नहीं हो रहे हैं, अलग-अलग टाइम पे दे दिया गया है आपका एग्जाम। हर दिन जो है एग्जाम कुछ और हो रहा है, जैसे कि आज गणित का कहीं भी पेपर हुआ है तो वहाँ पर गणित का ही चला है, हिंदी का नहीं हुआ है, इंग्लिश का नहीं हुआ है, और कहीं पर इंग्लिश का हुआ है, कहीं पर गणित हिंदी का हुआ है, कहीं पर सामाजिक विज्ञान का हुआ, तो सारे पेपर्स आ रहे हैं और फटाफट हम उन क्वेश्चंस को आपको तक पहुंचा रहे हैं। तो आशा करता हूं इस वीडियो को जरूर शेयर कर लोगे अपने दोस्तों के साथ।